आज हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं daily current affairs का वीडियो है 26 मार्च 2023 का। यह जो Current Affairs का न्यूज है सभी एग्जाम्स के लिए ज्यादा महत्वपूर्ण है और इस वीडियो में हम लोग सिर्फ उसी क्वेश्चन को डिस्कस किए हैं जो कि एग्जाम्स के लिए ज़्यादा महत्वपूर्ण है। तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा, क्योंकि आपको इससे एक दो क्वेश्चन किसी भी एग्जाम्स में Current Affairs का पूछे जाते हैं। तो हम लोग स्टार्ट करते हैं अब क्वेश्चन को। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में उत्तराखंड सरकार ने किस स्थान पर एक खेल विश्वविद्यालय स्थापित करने की घोषणा की है? इसका सही उत्तर है उत्तराखंड जो गवर्नमेंट है वह हल्द्वानी में एक खेल विश्वविद्यालय को स्थापित करने की घोषणा की है। अभी वर्तमान में जो उत्तराखंड के मुख्यमंत्री हैं उनका नाम है पुष्कर सिंह धामी, जो कि बीजेपी से बिलोंग करते हैं। अगला है, हाल ही में किसने डीजी क्लेम नामक एक नया मंच लॉन्च किया है? तो इसका सही उत्तर है नरेंद्र सिंह तोमर, जो कि कृषि मंत्री हैं भारत सरकार के। उन्होंने हाल ही में एक नया मंच को लॉन्च किया है जिसका नाम है डीजी क्लेम। यह क्या इंश्योरेंस बेस्ड है और यह जो डीजी क्लेम है इसके माध्यम से जो किसान है अपने जो बीमा है फसल का उसको सीधे बैंक खाते में प्राप्त करने में सक्षम रहेंगे और यह जो और सिस्टम को पारदर्शी बनाएगा डीजी क्लेम प्लेटफॉर्म। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में तमिलनाडु सरकार ने एक अठारहवां वन्य जीव अभ्यारण्य स्थापित करने का निर्णय लिया है जिसका नाम क्या है? तो इसका सही उत्तर है थानथाई पेरियार वन्य जीव अभ्यारण्य, जो कि ईरोड ईरोड जो डिस्ट्रिक्ट है तमिलनाडु का, वह ईरोड डिस्ट्रिक्ट में स्थित है थानथाई पेरियार वन्य जीव अभ्यारण्य। इसके साथ ही अभी तमिलनाडु में यह अठारहवां वन्य जीव अभ्यारण्य हो गया है टोटल। अगला है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस स्थान पर एक विश्व टीबी शिखर सम्मेलन को संबोधित किया है? तो सही उत्तर इसका है वाराणसी में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने एक शिखर सम्मेलन को संबोधित किया है जो कि विश्व टीबी शिखर सम्मेलन है। अगला है, किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश ने मीडिया कर्मी संरक्षण विधेयक 2023 को पारित किया है? तो सही उत्तर है उत्तराखंड जो सरकार है वह एक विधेयक को पारित किया है जिसका नाम है मीडिया कर्मी संरक्षण विधेयक 2023। अगला है क्वेश्चन, यूनेस्को की एक रिपोर्ट के अनुसार दुनिया की कितनी प्रतिशत आबादी के पास सुरक्षित पेयजल नहीं है?
हाल ही में यूनेस्को ने एक रिपोर्ट को पब्लिश किया है जिसमें यह बताया गया है कि दुनिया की लगभग 26% जनसंख्या ऐसी है जिसके पास सुरक्षित पेयजल नहीं है पीने के लिए। अगला है, हाल ही में गॉर्डन मूर का निधन हो गया, वह किस कंपनी के सह संस्थापक थे? तो सही उत्तर है इसका इंटेल के यह सह संस्थापक थे जिनका नाम था गॉर्डन मूरे, जिनका निधन जो है हाल ही में हुआ है। अगला है, किस संस्थान ने ट्रिपल थ्रेट रिपोर्ट जारी की है? तो इसका सही उत्तर है यूनिसेफ जो है वह ट्रिपल थ्रेट रिपोर्ट को जारी किया है। तो सही उत्तर इसका है यूनिसेफ। अगला क्वेश्चन है, एबेल पुरस्कार 2023 से किसे सम्मानित किया गया है? तो इसका सही उत्तर है अर्जेंटीनियन मैथमेटिशियन है लुइस कैफेरेली, इनको 2023 का एबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। और जो ऑप्शन के बारे में और देख लेते हैं तो डेनिस सुलिवन को वर्ष 2022 का एबेल पुरस्कार दिया गया था और ग्रिगोरी मार्गुलिस और हिलेल फर्स्टनबर्ग को 2020 का एबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। यह काफी इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन, आप इसे रट लीजिएगा, किसी भी परीक्षा में इससे जरूर क्वेश्चन पूछे जाएंगे पुरस्कार और सम्मान से। तो आप इसमें एक 2023 और दूसरा एक 2022, बस ये दोनों ही याद कीजिएगा एबेल पुरस्कार के बारे में। अगर हम लोग बात करते हैं एबेल पुरस्कार का, तो यह एक अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार है जिसे गणित के क्षेत्र में जो योगदान देते हैं लोग इनको दिया जाता है और इसे अक्सर नोबेल पुरस्कार कहा जाता है और इसे नोबेल पुरस्कार के बराबर माना जाता है। यह पुरस्कार सिर्फ गणित के क्षेत्र में जो योगदान है उनके लिए यह पुरस्कार दिया जाता है। और एबेल जो पुरस्कार है यह नाम पड़ा है नॉर्वे के गणितज्ञ थे नील्स हेनरिक एबेल के नाम पर यह पुरस्कार का नाम एबेल पुरस्कार रखा गया है और वर्ष 2003 में यह पुरस्कार जो है पहली बार प्रदान किया गया था। अगला क्वेश्चन है, हिरासत के लिए गए और लापता स्टाफ सदस्यों के साथ एकजुटता का अंतर्राष्ट्रीय दिवस कब मनाया जाता है? इसका सही उत्तर है 25 मार्च को हिरासत में लिए गए और लापता स्टाफ सदस्यों के साथ एकजुटता का अंतर्राष्ट्रीय दिवस को मनाया जाता है। और यह जो अंतर्राष्ट्रीय दिवस है पहली बार उन्नीस सौ तिरानवे में संयुक्त राष्ट्र संघ के द्वारा यह मनाया गया था और यह इलेक कोलेट जो थे इनका अपहरण हो गया था 1985 में, 25 मार्च तारीख था।
इसी दिन इनका अपहरण हो गया था, तो इन्हीं की याद पर 25 मार्च को ही यह दिन को चुना गया है मनाने के लिए। तो अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस हॉकी खिलाड़ी को भारत से एएचएफ एथलीट एम्बेसडर के रूप में नियुक्त किया गया है? तो सही उत्तर है हॉकी खिलाड़ी का नाम है सलीमा टेके। इनको भारत के तरफ से एएचएफ एथलीट एम्बेसडर के रूप में नियुक्त किया गया है। अगला है, कौन सा देश अभ्यास वायु प्रहार नामक बहु डोमेन वायु भूमि अभ्यास आयोजित किया है? तो सही उत्तर इसका है भारत जो है वह एक अभ्यास को आयोजित किया है जिसका नाम है अभ्यास वायु प्रहार, जिसमें कि भारत के तरफ से आर्मी और एयरफोर्स यह दोनों जो फोर्स है इस अभ्यास में भाग लिए हैं। तो सही उत्तर इसका है भारत देश। अगला है, किस संस्थान ने प्रौद्योगिकी और नवाचार रिपोर्ट 2023 को जारी किया है? तो सही उत्तर है यूनिकटैड जो है वह प्रौद्योगिकी और नवाचार रिपोर्ट 2023 को जारी किया है। अगर हम लोग बात करते हैं यह संस्था के बारे में, United Nation Conference on Trade and Development इसका फुल फॉर्म है। यूनिकटैड का जो फुल फॉर्म है United Nation United Nations Conference on Conference on Trade and Development इसका फुल फॉर्म है ट्रेड एंड डेवलपमेंट। यह जो संस्था इसका 1964 में इसका स्थापना हुआ था और इसका जो हेड क्वार्टर है जेनेवा में, जो कि स्विट्जरलैंड में स्थित है। जेनेवा स्विट्जरलैंड में इसका मुख्यालय है। तो यह जो कुछ Current Affairs का क्वेश्चन है 26 मार्च 2023 का। आई होप आपको इस वीडियो का कंटेंट अच्छा लगा हो तो आप प्लीज इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा और ज्यादा से ज्यादा इसे आप शेयर कीजिएगा। तो वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।